One Piece में बहुत सारे Pirates Crew हैं जिनके नाम सही लोग डरते हैं पर कुछ ऐसे भी Pirates हैं जो कि लोगों के चहरों पर स्माइल ला देते हैं और आज की वीडियो में हम ऐसे एक Pirate Crew के मेंबर्स का ब्रेकडाउन करेंगे जिनका नाम है Red Hair Pirates So if you are interested, keep watching शुरुवात करते हैं Red Hair Shanks से जो कि Captain and his Pirate Crew का Shanks One Piece में एक Emperor का टाइटल होल्ड करता है और इसकी First Appearance हमें देखने को मिली थी फूशा विलेज में यह वही विलेज है जहां Shanks की मुलाकात लूफी से हुई थी और उस समय भी Shanks की Bounty एक Billion को क्रॉस कर चुकी थी Five Elders ने यह भी रिवील किया है कि Shanks Celestial Dragon की Bloodline से बिलॉंग करता है Shanks की मदर एक Normal Human थी और उनसे एक Celestial Dragon को प्यार हो गया था पर Celestial Higher Upskun का रिलेशन पसंद नहीं आया और उन्होंने Shanks की मदर का Assassination करवा दिया यह बात Confirm तो नहीं है और Shanks के फादर का नाम है Shane Garling Figuerland जिसे Champion of God Valley के नाम से भी जाना जाता है Gold D. Roger और Rayleigh को Shanks एक Treasure Chest में मिला था और उन्होंने Decide किया कि वो Shanks का खयाल रखेंगे उसके बाद Shanks Pirate King की शिप पे ही बड़ा हुआ और एक ताकतव़ पाइलेट भी बना ऐसा माना जाता है कि Shanks One Piece में सबसे strongest हाकी यूजर है जिसने तीनों तरह की हाकी को master कर रखा है और Shanks की हाकी की जलकिया हमने कई बार देखी है चाहे वो लूफी को सी किंग से बचाना हो या वाइट वेट की शिप में क्रैक लाना उसरी अपनी हाकी का यूजर करके Shanks One Piece World में एक लौता ऐसा character है जो बिना किसी devil fruit के इतनी ज़्यादा power hold करता है और इतना ज़्यादा powerful होने के बावजूद भी Shanks वस यही कोशिश करता है कि दुनिया में शान्ती बनी रहे वो अपने crew के साथ enjoy करता है और अगर उसकी कोई insult भी कर दे तो वो उसका बुरा नहीं मानता जिसका example है फूशा विलिज वाला incident शैंक्स खुद के साथ हुए बुरे बरताओं को तो हसी मजाग में उड़ा देता है अगर कोई उसके friends को परिशान करे तो वो उसे बिना सबक सिखाए नहीं छोड़ता और तुम्हें पता है शैंक्स को एक और चीज नहीं पसंद कि तुमने अभी तक चैनल सब्सकाइब नहीं किया तो अभी सब्सकाइब करो वहना शैंक्स तुम्हारे पीशे पड़ जाएगा बैक्मन का कैरेक्टर काफी कूल और काम दिखाया गया है जो फाइड करने के लिए गन का यूज करता है और अपनी बुलेट्स को हाकी में कोड करता है बैक्मन की पावर का अंदाजा हमें तब लगा था जब इसने गन पॉइंट पे कीजरू को शान्द करवा दिया था या फिर उसकी observation हागी काफी ज़्यादा अच्छी होगी विद इस हाई IQ बैक्मन रेड हर पाइर्ट्स का काफी अच्छा strategies भी माना जाता है बट इसमें सिर्फ एक कमी है और वो ये कि बैक्मन एक परवर्ट है सान्जी की ही तरह बैक्मन किसी भी सुन्दर वूमिन को देखते ही अपने senses लूज कर देता है बट जो चीजों से सान्जी से इस मावले में अलग करती है वो ये कि बैक्मन वूमन से भी fight करने से पीछे नहीं अटता अगले मेंबर का रिलेशन लूफी के एक क्रू मेंबर से है अगर तुमने गैस कर लिया तो जल्दी से कॉमेंट्स करो जी हाँ मैं बात करो यासॉप दा मैर विद बर्ड आई व्यू की यासॉप रट हर पायट्स में एदर स्नाइपर एग्जिस्ट करता है जिसके स्नाइपिंग स्किल टॉप नौच है यासॉप को हमेशा से सपना था एक पायट बनने का पर अपनी फैमिली के चलते हुँ सपने को पूरा नहीं कर पा रहा था और उसकी वाइप ने उसी ये प अगला मेंबर है लकी रू जिसने रट हर पायर्ट्स को एदा शेफ जॉइन किया था पर हमने हमेशा उसे खुदी मीट खाते देखा है लकी रू का बाड़ी साइज बाकी मेंबर्स के मुकाबले काफी बड़ा है और अपने बड़े साइज का ही फायदा वो फाइट्स में उठाता है वो अपनी बॉड़ी में हाकी को अपलाई करके अनिमीज को क्रश करता है एट सर्प्राइजिंगली इतने बड़े साइज के बाजूद लकी रू की स्पीड बहुत फास्ट है ऐसा इसलिए क्योंकि उसकी लेग मसल्स काफी रदा स्टॉंग और फ्लेक्सिबल है जिसका एक्जामपल हमने देखा था माउंटेन बैंडेट्स की फाइट में जहां पलक जपकते ही लकी रू की गन पाइरट के सर पे थी और कोई नोटिस तक नहीं कर पाया था कुछ फैंस की तो ये भी थियोरी है कि लकी रू टेलिपोर्ट कर सकता है जो उसे कीजरू से भी फास्ट बनाती है रेड हर पायट्स के अगले करेक्टर का नाम है लाइम जूस लाइम जूस भी एक कमाल का फाइटर है जो कि सांजी की तरह सकाइवाक कर सकता है लाइम जूज जब फूजा विलेज में आया था तो उसके पास एक एक्स हुआ करती थी बट बाद में वो एक इलेक्टिकली चार्ज स्टाफ यूज करने लगा जिसे वो एरियल कॉमेट में यूज करता है आज से 12 साल पहले इसने क्रू को जॉइन किया था और करेंटली क्रू में सीनर आफिसर की डैंक होल्ड करता है इससे ज़्यादा लाइम जूस के बारे में हमें नहीं पता अगला मेंबर है बॉंग पंच जिसके नाम में इसकी अबिल्टीज चुपी हुई है बॉंग पंच डिवास्टेटिंग पंचस लैंड कर सकता है जिसकी डिस्ट्रक्टिव पावर काफी ज़्यादा होती है मिल्कुल एलिजबलो के किंग पंच की तरह बॉंग पंच कमाल का म्यूजिशियन भी है जिसकी जिम्मेदारी है रेड हर पायर्ट्स की जर्नी को एंटर्टेनिंग बनाना बॉंग पंच अपने साथ एक मंगी रखता है पर ये कोई नॉर्मल मंगी नहीं है फाइट्स में ये मंकी कमजोर एनिमीज से फाइट करता है जिसे बॉंग पंच सिर्फ स्टॉंगर एनिमीज के अगेंच अपनी पाउर को यूज़ कर सके शैंक्स की किरू का अगला मेंबर है बिल्लिंग स्नेक इसने रेड हर पाइट्स को एज़ डॉक्टर जॉइन किया था बट बाद में शैंक्स ने बिल्लिंग स्नेक को नेविगेटर की जिम्मेदारी दे दी इस वज़ा से बिल्लिंग स्नेक क्रू का एक इंपोर्टेंट पिलर बन गया अनलाइक जोरो जेवंदार टू सोर्ट ओन करता है जिनका यूज करके यह अक्रोबैटिक मूब्स परफॉर्म करता है जो कि इसका फाइटिंग स्टाइल है इस विपन्स मास्टर भी का जाता है क्योंकि इसे हर तरह के वपन की कम्पलीट नॉलेज है और यह किसी भी वेप इसकी स्पेशल ट्रोरिंग टेक्निक जिसमें गैब अपने मुह से एर बिलेट्स अनलीश करता है गैब की एपेरिस देखकर किसी को भी लगेगा कि यह एंग्री मैन है बट असीलियत बिलकुल उल्टी है गैब बहुत ही शाय और दिल का अच्छा इंसान है और तुम इसकी बाउंटी एक रुगी के हिसाब से बहुत ज्यादा थी रॉक्स्टार एक सोर्समेन है जो स्प्लिटिंग सोर्ट टेकनिक यूज़ करता है और अपनी तलवार से वो अपने अपोनेंट के दो टुकड़े करने के लिए मशूर है रॉक्स्टार को अपनी प्राइड ब और रूल्स को फॉलो करें तो यह थे रेड हर पायर्ट के सभी मेंबर्स और सैंक्स को छोड़कर तुम्हारा फिवरिट मेंबर कौन सा है और यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके शियर जरूर करना टॉप 10 डेविल फूट्स के बारे में जानना चाते हो तो यह व